गाइस आपके घर में भी कभी कभी कोई चीज़ खत्म हो जाती थी और मम्मी कहती होंगी कि यार बेटा अगर मसूर दाल ना मिले तो आप अरहर की दाल ले आना, और अगर अरहर की दाल भी ना मिले तो भिंडी की सब्जी ले आना। इस तरह की बातें आप लोगों ने बहुत सुनी होंगी और हम अपनी डेली लाइफ में इतने सारे डिसीजन लेते हैं। उसी तरह एक पाइथन प्रोग्राम को भी डिसीजन लेना पड़ता है और उस डिसीजन के हिसाब से अपने काम को आगे करना पड़ता है। तो ये अगर मगर वाली चीज जो होती है, इंग्लिश में इसको कहते हैं if else, और लकीली पाइथन में भी इसका नाम if else ही है। तो ये if else, else if को किस तरह इस्तेमाल करते हैं मैं आप लोगों को पाइथन की मदद से समझाऊंगा और आप लोगों को एकदम क्लियर हो जाएगा। तो चलिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर। सो गाइज मैं आप लोगों को यहाँ से अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में लेके चलता हूँ। सो गाइज मैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में आ गया हूँ और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं मैं एक नया प्रोग्राम बनाऊंगा पाईचार्म को खोलकर। सो गाइज फटाक से अभी स्टार्ट पे क्लिक करके पाईचार्म प्रोजेक्ट बना लेते हैं और पाईचार्म के अंदर घुसने के बाद मैं यहाँ पर लिखूंगा ट्यूट थर्टीन डॉट पी वाई। एक बार खुल जाए फिर ही लिखूंगा, कभी कभी टाइम ले लेता है खुलने में, थोड़ा सा भारी सॉफ्टवेयर है यार, क्या कर सकते हैं, रैम लेता है थोड़ी ज़्यादा, लेकिन मज़ा भी उतना ही देता है अगर आप प्रोग्रामिंग कर रहे हैं इसमें और इससे फैमिलियर हो जाएं एक बार तो। तो यहाँ पर एक नई फाइल मैं बनाऊंगा, उसका नाम मैं रखूंगा ट्यूट थर्टीन डॉट पी वाई। तो यार यहाँ पर ट्यूट थर्टीन डॉट पी वाई जो है मैंने बना दी है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आप लोग को if else conditionals के बारे में बताऊंगा। तो शुरू में तो मैं आपको सिर्फ सिंटेक्स बताऊंगा और धीरे धीरे उसको एक्सप्लेन करूंगा। अब मान लो मैंने एक वेरिएबल बनाया, उसका नाम मैं रखता हूँ वेर वन और इसकी वैल्यू मान लो छः है, ठीक है। अब क्या होगा, इसकी वैल्यू छः है और मान लो मैं एक और वेर टू बनाता हूँ, इसकी वैल्यू क्या है, इसकी वैल्यू 56 है। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरा वेरिएबल थ्री है उसकी इनपुट मैं लूँ एक अपने इनपुट फंक्शन से, यूज़र से मैं इनपुट लूँ और मैं उसको इंट में भी टाइप कास्ट कर दूँ। अब आप लोग कहेंगे यार ये मैंने क्या लिख दिया। देखो सबसे पहले क्या होगा, इनपुट लूँगा मैं एज अ स्ट्रिंग, उसको इंटीजर में टाइप कास्ट कर रहा हूँ ताकि मेरा वेरिएबल थ्री इंटीजर रहे। अब मैं चेक करना चाहता हूँ कि जो मेरा वेरिएबल थ्री है वो वेरिएबल टू से बड़ा है या नहीं है। तो मैं क्या करूँगा, तो मैं लिखूंगा इफ और उसके बाद मैं लिखूंगा var three greater than greater than var two, ठीक है। तो प्रिंट क्या करो, ग्रेटर। तो मैं स्ट्रिंग करूंगा ग्रेटर, वरना मैं क्या करूंगा प्रिंट, वरना मैं करूंगा प्रिंट, मैं लिखूंगा एल्स, लगाऊंगा कोलन और एंटर मारूंगा और मैं यहाँ पर लिखूंगा प्रिंट लेसर। मैं ये सब चीज़ों को समझाऊंगा, आप लोग थोड़ा सा बने रहे यहाँ पर लेसर। अब मैंने काफ़ी कुछ यहाँ पर चीज़ें लिख दी हैं और समझाई नहीं है, मैं आप लोग को बताता हूँ। अब देखो आप इनपुट करेंगे मान लो सिक्सटी सिक्स, तो इसने प्रिंट किया यहाँ पर ग्रेटर, और अगर मैं इसको फिर से रन करता हूँ और मैं यहाँ पर सिर्फ सेवन प्रिंट करता हूँ तो ये कह रहा है लेसर। तो इस तरह के प्रोग्राम बनाने के लिए हम if else को यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर मैं दो तीन चीज़ें आप लोगों को बताना चाहूँगा। सबसे पहले तो बात करूंगा मैं ये वेरिएबल्स की जो मैंने बनाए हैं। वेरिएबल वन एक इंटीजर था, वेरिएबल टू एक इंटीजर था, वेरिएबल थ्री एक स्ट्रिंग थी। यहाँ पर इनपुट अगर मैं सिर्फ लिखता तो, लेकिन मुझे इंटीजर बनाना था इसलिए मैंने इसमें एक इंट का कवर लगा दिया। उससे क्या हुआ, वेरिएबल थ्री भी एक इंटीजर बन गया। अब मैंने क्या किया, इफ स्टेटमेंट लिखा। इफ एक कीवर्ड होता है इसलिए पाईचार्म में ये ब्लू से हाईलाइट हो रहा है। उसके बाद मैंने अपनी कंडीशन लिख दी, ब्रैकेट व्रैकेट लगाने की जरूरत नहीं होती है, हालांकि लगा सकते हो लेकिन मत ही लगाओ अगर जरूरत नहीं है तो। आप सीधे लिख सकते हो variable three greater than variable two. उसके बाद मैंने कोलन लगाया। कोलन का मतलब क्या है, कोलन का मतलब है कि मैं इस इफ स्टेटमेंट के अंदर घुसना चाहता हूँ, ठीक है। आपने पाइथन को बताया कि मैं इफ स्टेटमेंट के अंदर घुसना चाहता हूँ, तो किसी भी स्टेटमेंट के अंदर घुसना चाहते हैं तो हम जनरली कोलन लगाते हैं।
ठीक है, कोलन लगाया, आप एंटर मारेंगे तो आप घुस जाएंगे अंदर। इसको कहते हैं इंडेंटेशन। ये क्या करेगा, ऑटोमेटिकली एक टैब या फिर चार स्पेसेस अपने आप दे देगा। तो मैंने एंटर मारा तो मुझे ये स्पेस लाने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ऑटोमेटिकली इसने मुझे दे दी पाईचार्म ने। तो इसको कहते हैं इंडेंटेशन। आने वाले टाइम में और क्लियर होगा, लेकिन आप लोग इस प्रोग्राम को कुछ ऐसे नहीं लिख सकते, क्योंकि इसको कैसे पता चलेगा आपका इफ स्टेटमेंट कहाँ खत्म हुआ है। मैं इसको रन करूंगा तो ये एरर देगा, ये बोलेगा indentation error, expected and indented block. तो इसका मतलब ये हुआ कि इसको एक टैब यहाँ पर चाहिए और मैं राइट क्लिक करके इसको अब रन करूंगा तो ये रन हो जाएगा। 77 लिखूंगा तो ग्रेटर प्रिंट हो जाएगा। तो ये है हमारे if else statements. अब आप में से कई लोग ने मुझसे कॉमेंट में पूछा कि यार मैं बिल्ट इन फंक्शन को यूज़ नहीं करना चाहता हूँ। इनफैक्ट किसी ने मुझे Instagram पे भी मेरी एक किसी से बात हुई थी, उन्होंने बोला था कि यार मैं अपने फंक्शन लिखना चाहता हूँ, मैं दूसरे फंक्शन नहीं लिखना चाहता हूँ, मैं क्यों लिखूँ जब आसान है तो। अब मैं आपको बताता हूँ एक चीज़ यहाँ पर, आप बिरयानी खाते होंगे, आप खाना खाते होंगे, आप रेस्टोरेंट में जाते होंगे खाना खाने के लिए। आप लोग अगर आप लोग बाहर से क्यों मंगाते हैं? सबसे पहले आपको पता होता है वो महंगा है, लेकिन उसके बाद भी हम लोग बाहर से खाना मंगाते हैं क्योंकि एक तो हैसल फ्री होता है, हमें कोई ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, हमारा खाना टाइम तक हम पे पहुंच जाता है। और दूसरी बात यह कि हम उतना अच्छा बना पाएँ या ना बना पाएँ इसकी गारंटी नहीं होती, इसलिए हम हैदराबादी बिरयानी से बिरयानी मंगाते हैं या फिर के एफ सी का हम बर्गर मंगाते हैं या फिर मैकडॉनल्ड से मंगाते हैं। जो भी कुछ आप मंगाते हैं आपको पता है कि आप उस लेवल का नहीं बना पाओगे। एक तो ये रीज़न होता है, और एक रीज़न ये होता है कि आप जो है आराम से टाइम नहीं लेना चाहते बनाने के लिए। उसी तरह फंक्शन का भी हिसाब है, आप अपना फंक्शन अगर लिखेंगे तो आप लोग बिल्कुल लिखिए, अगर कोई इनबिल्ट फंक्शन है ऑलरेडी, यानी कि आपको बराबर में के एफ सी आपके खुला हुआ है और उसके बाद आपके पास पैसे भी हैं जेब में, उसके बाद भी आप खुद बर्गर बना के टाइम वेस्ट करना चाहते हैं तो बनाएं। लेकिन ये हमेशा टाइम वेस्ट नहीं होगा। कभी-कभी आप लोग को ऐसा लगेगा कि यार के एफ सी कितना घटिया बर्गर बनाता है, हो सकता है आप लोग मास्टर शेफ हो, आप कहेंगे यार क्या बनाया बर्गर यार, इससे अच्छा तो मैं बना लूँगा, तब आप लोग उसको इंप्रूव करने के लिए बना सकते हैं। और अगर मान लो के एफ सी में जैसे रोटी नहीं मिलती है तो आप कहें यार रोटी तो मिलती नहीं है के एफ सी में, मैं रोटी बनाऊंगा। तो जो चीज़ अवेलेबल नहीं है वो चीज़ जनरली हम इस्तेमाल करते हैं। तो मैं आशा करता हूँ ये एग्जाम्पल आपको अच्छा बैठा होगा, समझ में आया होगा। वापस आते हैं if else statements की तरफ। अब देखो यहाँ पर मैंने if else statements डाले। अब इसी में क्या होता है, अगर मैं यहाँ पर मैंने एक इफ लिखा, ठीक है, अब मान लो बराबर हो गया, मान लो वेरिएबल वन, मान लो वेरिएबल थ्री और वेरिएबल टू बराबर हो गया। मैं 56 ही डाल के आपको दिखाता हूँ इस प्रोग्राम में, ठीक है। मैं आपको इसी प्रोग्राम को रन करता हूँ और यहाँ पर 56 डाल के दिखाता हूँ। 56 डाला, ये लेसर बता रहा है, जो कि गलत बात है यार, ये 56 तो इक्वल है। तो मैं यहाँ पर एक और इफ स्टेटमेंट डाल सकता हूँ और मैं लिखूंगा variable three equal to equal to variable two, और उसके बाद मैं यहाँ पर क्या लिखूंगा, प्रिंट इक्वल। अब इक्वल में हमारे पास डबल इक्वल टू होता है, सिंगल इक्वल टू कभी मत लगाना, वो असाइनमेंट ऑपरेटर होता है, वो मैं आपको बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। लेकिन आप बस इतना समझ लो कि दो जो वेरिएबल होते हैं उनको आप लोग को चेक करना है कि इक्वल है या नहीं है, तो डबल इक्वल टू लगाएं। ग्रेटर देन में सिंगल लगाएं, लेसर देन में भी सिंगल लगाएं, और राइट क्लिक करके इसको जैसे मैं रन करूँगा, अब अब 56 डालूंगा तब क्या होगा, यहाँ पर ये इक्वल आ गया। अब मैं यहाँ पर दिखाता हूँ कि पाइथन को इसको रिजॉल्व करने के लिए क्या क्या करना पड़ा। पाइथन ने सबसे पहले वेर वन लिया, वेर टू लिया, हमारा इनपुट लिया, फिर वो इस स्टेटमेंट के अंदर घुसा, ठीक है। अब मान लो कि वेरिएबल थ्री वेरिएबल टू से बड़ा होता, मेरी बात बहुत ध्यान से सुनना यहाँ पर, क्योंकि ये जो चीज़ है ये आपको ध्यान नहीं दोगे तो समझ में नहीं आने वाली।
मैंने यहाँ पर वेरिएबल थ्री को चेक किया कि ये बड़ा है वेरिएबल टू से या नहीं। अब अगर मान लो ये बड़ा होता और यहाँ पर ये प्रिंट ग्रेटर करता तो उसके बाद भी ये इसको चेक करता। और मान लो इसके बाद सौ और इफ़ स्टेटमेंट लिखे हुए हैं तो ज़बरदस्ती ये चेक करे जा रहा है अगले अगले स्टेटमेंट। मैं फिर से रिपीट करता हूँ अपनी बात को, अगर मान लो var three greater than var two है, ठीक है, तो इसको यहीं पर ख़त्म कर देना चाहिए बात को, और इसके बाद सीधे यहाँ जंप कर जाना चाहिए। यहाँ पर लाइन नंबर टेन के बाद यहाँ जो कोड लिखा हुआ है उसको एग्जीक्यूट करना चाहिए। अभी तो हमारे पास यहाँ पे सिर्फ तीन लिखे हुए हैं, इफ, इफ और एल्स। अगर मान लो सौ डेढ़ सौ लिखे हुए हैं तब क्या होगा, ये सारे इफ को चेक करता रहेगा। हम ऐसा नहीं चाहते कि सबको चेक करें, क्योंकि इन तीनों में से एक ही चीज़ होने वाली है, हमें पता है। इस चीज़ को इनकॉर्पोरेट करने के लिए हम एल्स इफ को यूज़ करते हैं, और एल्स इफ को शॉर्ट में लिखा जाता है पाइथन के अंदर एल इफ. अब मैं लिखूंगा elif var three equals to equals to var two, तब तो क्या होगा, सबसे पहले ये चेक करेगा, और अगर ये नहीं हुआ ट्रू तब ये इस एलिफ के अंदर जाएगा, और ये भी ट्रू नहीं हुआ तो एल्स में जाएगा। और अगर इनमें से कोई भी एक ट्रू हो जाता है तभी क्या करेगा, सीधे ये पूरी if else ladder को, इसको if else ladder बोलते हैं, जितने भी if else if else elif लिखे हुए हैं उसके सीधे बाहर आ जाएगा। तो हम चाहते हैं कि जल्दी से काम निपटा के ये बाहर आ जाए if else ladder के, इसलिए हम एलिफ को भी यूज़ करते हैं। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को एक आध चीज़ें और बताना चाहता हूँ। ये तो मैंने एलिफ आपको बता दिया, if else statement आप खुद प्रैक्टिस करें और आप लोग को समझ में आएगा। मैं यहाँ पर इसको कमेंट आउट भी कर देता हूँ और इन तीन वेरिएबल्स को भी मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। अब मैं यहाँ पर जो बताने वाला हूँ वो मैं एक लिस्ट बनाता हूँ। मान लो मैंने एक लिस्ट बनाई, ठीक है, मैंने लिस्ट बनाई, मान लो इसमें लिखा फाइव सिक्स और थ्री। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा इफ, मैं कुछ इस तरह का लिख सकता हूँ कि फाइव इन लिस्ट प्रिंट कर दो yes it's in the list. मैं आप लोगों को फिर से बताता हूँ मैंने क्या किया। मैं इसको रन करके आप लोग को दिखाता हूँ और ये प्रिंट कर रहा है yes it's in the list. मैंने क्या किया कि एक लिस्ट बनाई, उसमें डाला फाइव सेवन और थ्री। उसके बाद मैंने चेक किया कि क्या फाइव इस लिस्ट के अंदर है या नहीं। उसके लिए हम इन कीवर्ड का यूज़ करते हैं और इन कीवर्ड का इस्तेमाल करके मैंने क्या किया, चेक कर लिया इफ फाइव इन लिस्ट। तो ये जो फाइव इन लिस्ट वाली बात लिखी हुई है ये ट्रू रिटर्न करेगी अगर फाइव लिस्ट के अंदर है तो। तो फाइव इन लिस्ट क्या हो जाएगा, ट्रू अगर फाइव है लिस्ट के अंदर, वरना फॉल्स हो जाएगा। और इफ के अंदर की कोई भी चीज़ ट्रू होती है तब क्या होगा, यहाँ पर print yes it is in list हो जाएगा। मैं आप लोग को करके दिखाता हूँ। अगर मान लो मैं प्रिंट करूँ यहाँ पर और मैं लिखूँ सिर्फ फाइव इन लिस्ट, लिस्ट वन नाम है हमारी लिस्ट का, राइट क्लिक करके मैं इसको रन करता हूँ तो देखो यहाँ पर ट्रू आ गया। और अगर मैं पंद्रह इन लिस्ट कर दूँ तो ये फॉल्स आ जाएगा और इफ के अंदर भी नहीं जाएगा। तो यहाँ पर देखो मैंने अगर कर दिया पंद्रह तो यहाँ पर फॉल्स आ गया। तो ये था हमारा इन कीवर्ड। उसी के साथ साथ हमारा नॉट इन कीवर्ड भी होता है। नॉट इन कीवर्ड से क्या होता है, नॉट इन जैसे कि आप लोग समझ सकते होंगे, नो इट इज़ नॉट लिख देता हूँ यहाँ पर, नो इट्स नॉट. तो मैं इसको राइट क्लिक करके रन करूंगा, देखो ये कह रहा है कि ट्रू, क्योंकि 15 नॉट इन लिस्ट वन जो है बात सच है इसलिए कह रहा है ट्रू। और क्योंकि इफ के अंदर की बात जब ट्रू होती है तो वो एग्जीक्यूट करता है, तो ये यहाँ पर आ गया अंदर कह रहा है no it's not in list. अब अगर आप लोग को ये बातें समझ में नहीं आ रही हैं तो उसका मतलब आप लोग को वापस से ये वीडियो देखने की ज़रूरत है। एक बार वापस से आप लोग देखो, मेरी बात को मानो। अगर आप लोग वापस से नहीं देखोगे तो जो मैं अभी आगे बताने वाला हूँ वो आपको नहीं आएगा अच्छे से समझ में। मैं क्विज़ देने वाला हूँ अभी यहाँ पर और उस क्विज़ को आप लोग को अटेम्प्ट करना है, चैलेंज को आप लोग एक्सेप्ट करना सीखें। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको कर दूंगा कमेंट आउट, इसको कमेंट आउट कर देता हूँ। अब आप लोग को मैं एक चैलेंज देता हूँ। चैलेंज ये है कि आप लोग को इनपुट कराना है एक नंबर, और वो नंबर होगा इंसान की एज। आपको बोलना है कि एज बताओ अपनी, और अगर वो 18 से ज़्यादा है तो आप लोग को प्रिंट करना है कि आप ड्राइव कर सकते हैं। 18 से कम है तो आपको बताना है कि ड्राइव नहीं कर सकते। और अगर 18 है तो आप बोलेंगे कि आपकी एज अट्ठारह है और हम डिसाइड नहीं कर सकते, आप फिजिकली आइए फिर हम डिसाइड करेंगे कि आपकी आप ड्राइव कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। तो थोड़ी सी अजीब सी मैंने क्वेश्चन दे दिया है, आप लोगों ने नहीं सुना क्वेश्चन तो फिर से पीछे करके सुने। ये आप लोग को तीन स्टेटमेंट में से सिर्फ एक ही प्रिंट करना है, और अगर आप लोग इफ़ इफ़ यूज़ करेंगे तो आपका आंसर तो आ जाएगा, लेकिन आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, आपका सही जवाब नहीं होगा। आपको एफिशिएंट प्रोग्राम बनाना है। चलो अब मैं इसको थोड़ी देर रुकूंगा और फिर आपको बताऊंगा। मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ने ये प्रोग्राम बना लिया होगा। चलो आ जाते हैं इसके सॉल्यूशन में। तो यहाँ पर जो क्विज़ है हमारी वो ये थी कि आप लोग को सबसे पहले प्रिंट कराना है यूज़र की एज। तो मैं लिखूंगा व्हाट इज़ योर एज, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिखूंगा age is equal to int of input. क्यों इंट ऑफ इनपुट? क्योंकि यार मुझे इंट में टाइप कास्ट करना है, मैं चाहता हूँ एज मेरी इंटीजर रहे। सिर्फ इनपुट लिख दूंगा तो वो एक स्ट्रिंग हो जाएगी, फिर मुझे कंपैरिजन करने में प्रॉब्लम होगी, वो बोलेगा मैं स्ट्रिंग को इंटीजर से कंपेयर नहीं कर सकता। एनीवेज मैं लिखूंगा if age is less than eighteen, यहाँ पर लिख दूंगा print you can not drive. उसके बाद मैं इसी को कॉपी करूंगा क्योंकि मैं यार थोड़ा सा आलसी आदमी हूँ, मुझे उसके लिए आप लोगों को माफ़ करना ही पड़ेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा फिर elif elif age is equal to equal to eighteen, we will think about you लिख देता हूँ, वरना एल्स अगर इन दोनों में से कोई चीज़ सच नहीं हुई तो ऑब्वियसली जो है उसकी एज जो है अट्ठारह से ज़्यादा है। और अब अगर इन दोनों में से कोई बात सच नहीं हुई है तो एल्स के अंदर हम आ जाते हैं और हम कहेंगे प्रिंट, ये मैंने क्या लिख दिया, मैं यहाँ पर लिखूंगा प्रिंट और लिखूंगा यू कैन ड्राइव. चलो अब रन करते हैं प्रोग्राम को और देखते हैं कितने एरर आते हैं। यार एरर तो नहीं आया यार, मैंने बनाया प्रोग्राम यार, देखो सिक्स लिखा तो यू कैन नॉट ड्राइव बोल रहा है, राइट लिखा के रन करता हूँ, सिक्सटी सिक्स लिखा तो ये कह रहा है यू कैन ड्राइव. अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आप लोग को दिखाता हूँ, सेवन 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 भी लिखूंगा तो ये कह रहा है यू कैन ड्राइव, जो कि ऐसी कोई एज नहीं होती है। तो अगला जो एक और टास्क रहेगा आप लोग का जो आप अटैम्प्ट कर सकते हो, और मैं काफ़ी अप्रिशिएट करूँगा अगर आप लोगों ने अटैम्प्ट किया, कि जो एज है वो एक से लेके एक से लेके क्या सात से लेके सौ तक होनी चाहिए, सात से लेके सौ तक, सात से कम क्यों नहीं हो सकती? क्योंकि यार सात से कम का बच्चा जनरली कंप्यूटर नहीं यूज़ करता है, और नहीं तो आप इसको चार पाँच बना दो यार। उस तरह का आप करो कि जो एज हो वो लॉजिकल एज हो, ये नहीं कि आप आठ हज़ार दस हज़ार डाल दे रहे हैं। ये अटैम्प्ट करके मुझे दिखाओ आप लोग कमेंट सेक्शन में, काफ़ी अप्रिशिएट करूँगा। हालांकि इसको मैं एज एन एक्सरसाइज नहीं दे रहा हूँ, कोई भी अटैम्प्ट करता है तो मैं उसको काफ़ी अप्रिशिएट करूँगा। ये थी क्विज़। मैं आप लोग को एक बार और रिमाइंड करा दूँ कि मैंने बताया था क्विज़ जो होती है उसको मैं सॉल्व करूंगा वीडियो के अंदर वहीं पर, लेकिन एक्सरसाइज होती है उसका एक वीडियो आएगा क्वेश्चन का और सॉल्यूशन का। मैंने ऑलरेडी एक एक्सरसाइज दे रखी है और उसका मैं जो सॉल्यूशन है बहुत जल्द बनाने वाला हूँ। अगर आप लोगों ने अटैम्प्ट नहीं करी है तो आप लोग जाएँ एक्सरसाइज वाला वीडियो देखें और उसको अटैम्प्ट करें जाकर। आप लोग चैलेंज को एक्सेप्ट करना सीखें और आपका फायदा ज़रूर होगा। तो यार जैसे कि मैंने आप लोग को यहाँ पर इन कीवर्ड बताया था, उसी के साथ साथ और और एंड भी कीवर्ड होता है, उसकी बात भी हम लोग आगे करेंगे। मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आई होंगी ये सब चीज़ें। मुझे कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आप लोग को क्या समझ में आया, किस तरह मैं इंप्रूव कर सकता हूँ इन वीडियोस को।
और अगर कोई और बात आप कहना चाहते हैं तो आप लोग ज़रूर कहना, मैं सारे कमेंट्स को पढ़ता हूँ।
सो गाइस, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आया होगा ये if else conditions को किस तरह इस्तेमाल करते हैं और आप लोगों ने एंजॉय किया होगा ये वीडियो जो जो इस वीडियो में हमने किया। सो गाइस, अगर एंजॉय किया तो यार मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो ताकि इस तरह की चीज़ें मैं और लाता रहूँ आप लोगों के लिए। Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.